नमस्कार, मैं Hokamdev. चीन की धमकी को सरकार समझ नहीं रही है, ये कहना है Rahul Gandhi का। जैसे ही Rahul Gandhi विदेश की धरती पर जाकर मोदी सरकार या चीन को लेकर या दरअसल देश के असल मुद्दों पर बात करते हैं तो बीजेपी के कई सारे नेता, बीजेपी समर्थित लोग बहुत ज़्यादा जलन महसूस करते हैं। फिर एक प्रोपेगेंडा चलता है Rahul Gandhi को बदनाम करने के लिए। वैसे एक सवाल ये भी होना चाहिए, टॉपिक पर हम बात करें कि आखिरकार Rahul Gandhi को कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी वाले बुला लेते हैं कि आओ हमारे यहाँ भाषण दो, मोदी जी को क्यों नहीं बुलाते हैं? मोदी जी को दरअसल बुलाकर वो बताएं कि हाँ, मोदी जी भी Rahul Gandhi से बेहतर भाषण देते हैं। क्या कारण है, मुझे कमेंट में बताइएगा। ये मैं बीजेपी के नेताओं से भी पूछना चाहता हूं कि Rahul Gandhi अगर विदेश की धरती पर जाकर भाषण दे रहे हैं तो ये विदेश के लोग Rahul Gandhi के भाषण में कुछ तो देखते होंगे, उन्हें कुछ तो समझ आता होगा। क्या लगता है आपको, बताइएगा। चलिए बात कर लेते हैं कि Rahul Gandhi ने चीन को लेकर ब्रिटेन में क्या-क्या कहा। तो ब्रिटेन में प्रवासी भारतीयों के बीच Rahul Gandhi ने कहा, मैं यहाँ बोल सकता हूँ पर भारतीय संसद में चीनी घुसपैठ का मुद्दा उठाने की इजाजत नहीं है। कांग्रेस नेता Rahul Gandhi ने रविवार को ब्रिटेन में चीन का मुद्दा उठाते हुए यह भी कहा कि विपक्ष को संसद में चीनी सैनिकों की भारत में घुसपैठ का मुद्दा उठाने ही नहीं दिया जाता है, और अगर उठाते हैं तो आवाज़ बंद कर दी जाती है, वीडियो कहीं ना कहीं कट हो जाते हैं, यानी कि इजाज़त नहीं मिलती है कि हम चीन के मुद्दे पर सरकार से सवाल पूछें। राहुल लंदन के हाउंसलो में रविवार को 1500 प्रवासी भारतीयों के बीच भाषण दे रहे थे। उन्होंने रविवार को इंडियन जर्नलिस्ट एसोसिएशन के इंडिया इनसाइट्स प्रोग्राम में कहा कि भारत को चीन से सतर्क रहने की ज़रूरत है, वो बॉर्डर पर बहुत ज़्यादा एक्टिव और एग्रेसिव है। अब एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ, ये मेरी तरफ से जोड़ रहा हूँ मैं, कि जैसे Rahul Gandhi ने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में जाकर ये कहा कि चीन शांति पसंद देश है, वो शांति चाहता है, तो हमारे देश में Rahul Gandhi के खिलाफ एक प्रोपेगेंडा चलाया गया है। देश का मीडिया बता रहा था कि Rahul Gandhi को चीन पसंद है, Rahul Gandhi चीन को कहीं ना कहीं सपोर्ट कर रहे हैं। यही बीजेपी के नेता, यही बीजेपी सपोर्टर लोग भी कह रहे थे कि Rahul Gandhi चीन को क्यों सपोर्ट कर रहे हैं, क्या रिश्ता है, फलाना ढिकाना चिंकाना। दरअसल Rahul Gandhi अब ब्रिटेन में जाके ये भी कह रहे हैं कि चीन से सतर्क रहने की ज़रूरत है, वो बॉर्डर पर बहुत एक्टिव है, एग्रेसिव है, यानी कि उन्होंने चीन को सपोर्ट नहीं किया। चीन की जो रणनीति है, चीन में जो दरअसल विकास होता है, वहाँ की जो इंटेलिजेंस पर काम चीन कर रहा है, टेक्नोलॉजी के मामले में चीन काम कर रहा है, उस पर फोकस डालने की Rahul Gandhi ने कोशिश की थी। उसमें कोई चीन की तारीफ नहीं होगी, जो कर रहा है उसके बारे में बताया था। खैर, हमें ये बिल्कुल मंजूर नहीं, Rahul Gandhi ने कहा है कि हमें ये बिल्कुल मंजूर नहीं कि कोई हमारे देश की ज़मीन में घुसपैठ करे और हमें बुली करे।
चीन हमारी ज़मीन पर घुसा और हमारे सैनिकों को मार दिया, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसको मानने से इनकार करते रहे। आप सभी को पता है, मोदी जी ने कहा था कि ना तो हमारे देश में कोई घुसा है और ना किसी ने हमारी पोस्ट पर, हमारी चौकियों पर कब्जा किया है। आगे Rahul Gandhi ने कहा है कि हमें चीन की तरफ से दी जाने वाली धमकी को समझना चाहिए और उसको लेकर प्रतिक्रिया भी देना चाहिए। मैंने इस मामले को लेकर विदेश मंत्री एस जयशंकर से बातचीत की, लेकिन चीन की धमकी को लेकर वो मेरे दृष्टिकोण को समझना नहीं चाहते हैं। चीन की तरफ से दी जा रही धमकी को सरकार नहीं समझ रही है, Rahul Gandhi ने यह कहा। Rahul Gandhi ने आगे कहा कि देश का अपमान मैं नहीं बल्कि खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करते हैं। लंदन के हाउंसलो में प्रवासी भारतीयों के बीच राहुल की तीन बड़ी बातें निकलकर सामने आ रही, वो मैं आपको बता देता हूं। राहुल ने कहा कि भारत में सरकार विपक्ष की अवधारणा को इजाजत नहीं देती है। तथ्य यह है कि चीन हमारे इलाके में बैठा हुआ है और जब हम इस पर संसद में सवाल उठाते हैं तो हमें इसकी इजाज़त नहीं दी जाती है। वास्तव में ये शर्मनाक है। दूसरी बात Rahul Gandhi ने बोली है कि हमारा देश खुले विचारों वाला देश था, लेकिन अब नहीं है। भारत एक ऐसा देश जहां हम अपने ज्ञान को गर्व के साथ देखते हैं, एक दूसरे का हम सम्मान करते हैं। अब ये सब तबाह हो गया है, आप मीडिया में भी इसे देख सकते हो। इसके बाद ही हमने भारत जोड़ो यात्रा करने की ठानी थी। तीसरी बात जो Rahul Gandhi ने बोली वो ये है कि एक भारतीय लीडर कैम्ब्रिज और हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में अपनी बात कह सकता है, लेकिन भारतीय यूनिवर्सिटी में नहीं। विपक्ष की किसी मुद्दे पर चर्चा करें, सरकार ऐसा नहीं होने देती। ये वो भारत नहीं है जिसे हम कभी जानते थे। जी हाँ, Rahul Gandhi आज सोमवार को ब्रिटिश संसद में भाषण देंगे। वे आईओसी के यूके चैप्टर के तहत प्रवासी कार्यक्रम में और प्रीमियर थिंक टैंक इवेंट को संबोधित करेंगे। सात मार्च को भारत लौट आएंगे। तो इस तरह से Rahul Gandhi ने ब्रिटेन में भी जाकर ये बातें कही है, कैम्ब्रिज में भी तमाम बातें कही है, लेकिन सरकार उनकी बातों को सीरियस लेती कब है? वैसे सीरियस तो लेती है, लेकिन देश की जनता को ये बताने की कोशिश करती है कि हम Rahul Gandhi की बातों को सीरियस नहीं लेते हैं। अगर सीरियस नहीं लेते तो दरअसल हमारे जो विदेश मंत्री साहब है उन्हें Rahul Gandhi का बार-बार जिक्र करने की ज़रूरत नहीं होती कि Rahul Gandhi मुझसे ज़्यादा नहीं जानते होंगे चीन के बारे में। दरअसल प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की ज़रूरत नहीं होती। Rahul Gandhi कैम्ब्रिज में जाके जो बातें बोल रहे हो उसको लेकर बीजेपी के नेता सफाई देते फिर रहे हैं कि नहीं Rahul Gandhi वहाँ जाकर ऐसा कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं, ये हैं वो हैं। फ़र्क तो पड़ता है, लेकिन देश की जनता को यह बताया जाता है कि Rahul Gandhi की बातें कोई महत्वपूर्ण नहीं है। खैर, Rahul Gandhi ने जितनी भी बातें बोली है वो ठीक है, लेकिन हम यही कहेंगे कि जो सरकार ताकत के साथ आई थी, कहती थी कि चीन को लाल आंख दिखाने की ज़रूरत है, वो सरकार आंख दिखाने की तो बात छोड़िए, शब्द तक नहीं बोल पाती है, चीन को लेकर निंदा तक नहीं कर पाते हैं ठीक से।
ऐसा डर क्यों है ये? और दरअसल चीनी सैनिक हमारे इधर घुसते ही चले आ रहे हैं, घुसते ही चले आ रहे हैं। अरुणाचल प्रदेश का मामला आप देख लीजिए, वो नेटवर्क लगा रहे हैं, मकान बना रहे हैं, पुल बना रहे हैं, हवाई अड्डे बना रहे हैं, सब बना रहे हैं। और जो हमारे अड़ोस पड़ोस के छोटे मोटे मुल्क है उनको भी कहीं ना कहीं चीन अपने कब्जे में ले रहा है। चाहे आप पाकिस्तान को कर्ज देने की बात कर लो आप, नेपाल तो कहीं ना कहीं उसके हिस्से में जाता हुआ दिखाई देता ही, बांग्लादेश को भी वो कर रहा है, उधर श्रीलंका को कहीं ना कहीं कर्ज देकर उलझा ही लिया है आपका। और भी कई सारे छोटे मोटे मुल्क जो है, मलेशिया वगैरह जो हैं उधर के, वो सब धीरे धीरे चाइना के चंगुल में फंसेंगे और चाइना इनकी धरती को इस्तेमाल करेगा। और धरती का इस्तेमाल आप समझ सकते हो किस हिसाब से हो सकता है, किस हिसाब से नहीं। तो Rahul Gandhi जो बता रहे हैं इसके बारे में सरकार को सोचना चाहिए और विचार करना चाहिए कि क्या Rahul Gandhi की बात में दम है, और अगर दम है तो हम देश की जनता को बताएं कि चीन को लेकर उनकी ये रणनीति है। आपको क्या लगता है, बताएंगे क्या सरकार कहेगी चीन को कि हमारी सीमा में घुसना बंद करो, नहीं तो करारा जवाब मिलेगा? क्या लगता है आपको? कमेंट में बताइएगा। ये था वीडियो, कैसा लगा जरूर बताएं। जानकारी ठीक ठाक लगी हो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। नमस्कार।
Right?
Okay, I think. Uh,
And, and by the way, just, just to touch the first part of your question, have you actually seen my Cambridge lecture? Have you seen my Cambridge lecture?
Yeah, good.
No, no, no. Have you seen it? Okay. Thank you. Thank you.